Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
Radio Khanchi 90.4 FM हम सबका रेडियो पे आप सभी का स्वागत है। मैं Ambresh Kumar, guest faculty of mathematics in coaching for poor PG student, Ranchi university Ranchi. आज मैं आप लोगों को अलजेब्रा बीजगणित बताने जा रहा हूँ। तो आज सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि जैसे मैं कोई बोला एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर का मतलब हुआ कि एक्स का पावर दो होगा, ठीक है ना। एक्स क्यूब का मतलब हुआ कि एक्स का पावर तीन होगा, ठीक है। और इसी प्रकार अगर बोला कि सिर्फ एक्स, सिर्फ एक्स लिखा हुआ है, तो सिर्फ एक्स लिखा हुआ है, इसका पावर नहीं दिया हुआ है, कुछ भी नहीं। अगर पावर दो है तो स्क्वायर हो गया, पावर तीन है तो क्यूब हो गया, इसी प्रकार से पावर फोर। लेकिन सिर्फ एक्स है, इसका पावर कुछ भी नहीं है, इसका मतलब पावर वन छुपा हुआ है। जब x का पावर कुछ नहीं दिया हुआ है, इसका मतलब समझिए कि x का पावर एक है। और अगर कहीं दिया हुआ है कि x का पावर जीरो, तो x का पावर यदि जीरो दिया हुआ है तो इसका मतलब हो गया कि इसका वैल्यू हो जाएगा वन। किसी भी चीज़ का पावर जीरो है, इसका मतलब उसका वैल्यू वन होगा, एक होगा। जैसे मैं कोई बोला कि पचास का पावर जीरो कितना होगा, तो एक होगा। एक लाख का पावर जीरो यानी कि एक होगा। दो का पावर जीरो यानी एक होगा। यानी किसी भी संख्या हो, उसका पावर अगर जीरो दिया हुआ हो तो उसका वैल्यू वन हो जाता है। और अगर किसी का पावर कुछ नहीं लिखा हुआ है तो कुछ नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब उसका पावर वन है, एक है, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले समझते हैं अलजेब्रा का सबसे पहला फार्मूला, जो कि सब लोग जानते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो इसको अपने कॉपी पे लिख लीजिएगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला होगा A square plus B square plus two A B. A plus B का होल स्क्वायर का फार्मूला हो गया A square plus B square plus two A B. और दूसरा फार्मूला है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला हो जाएगा A square plus B square minus two A B. बस आज इन्हीं दो फॉर्मूले पे बने क्वेश्चन को आपको बताने जा रहे हैं, जिसमें पहला हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है कि x plus one by x equal to five, x plus one by x is equal to five. तो हमको फाइंड करना है, find the value of x square plus one by x square is equal to what. हमारा क्वेश्चन अगर है कि x plus one by x बराबर पाँच है तो x square plus one by x square का मान क्या होगा। पहले इस क्वेश्चन को बाय फार्मूला मेथड से हम लोग बनाते हैं और फिर इसका आंसर डायरेक्ट निकालने के लिए सीखेंगे। तो जब हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ है कि x plus one by x is equal to five, तो हम लोग क्या करेंगे कि बराबर के इक्वल के दोनों साइड, लेफ्ट साइड और राइट साइड, दोनों साइड हम लोग पहले स्क्वायर करेंगे। तो हो जाएगा x plus one by x का होल स्क्वायर बराबर फाइव का स्क्वायर। तो x plus one by x का होल स्क्वायर को a plus B के होल स्क्वायर के फॉर्मूला पे हम इसको तोड़ करके लिखेंगे। तो फॉर्मूला में होता है सबसे पहले एक ए स्क्वायर, तो पहले हम लोग लिखेंगे x square plus B square, तो बी स्क्वायर की जगह पे लिखेंगे one by x square, one by x का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर तो वन ही होगा और एक्स का square x square plus two A B, तो टू ए के जगह पे एक्स और बी के जगह पे वन बाई एक्स बराबर पाँच का स्क्वायर यानी कि पच्चीस। तो two A B two into x into one by x, तो एक्स एक्स कट जाएगा, तो लेफ्ट साइड में हो जाएगा x square plus one by x square plus two is equal to twenty five. अब x square plus one by x square is equal to left में जो प्लस टू था वो इक्वल के राइट साइड में चला जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फाइव माइनस टू, तो x square plus one by x square is equal to twenty five minus two यानी कि ट्वेंटी थ्री हमारा आंसर हो जाएगा। और ये बात समझ में, यानी कि जब हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ हो x plus one by x का कोई वैल्यू दिया हुआ है, एक अगला फॉर्मूला इससे बना जो हम लोग लिखेंगे कि यदि x plus one by x का कुछ वैल्यू दिया हुआ है तो कुछ वैल्यू मतलब हम मान लेते हैं a, x plus one by x का वैल्यू दिया हुआ है a, तो हमसे पूछेगा कि x square plus one by x square का वैल्यू क्या होगा।
फिर से समझिए, x plus one by x का वैल्यू दिया हुआ है a, तो x square plus one by x square का वैल्यू क्या होगा? तो हम डायरेक्ट आंसर लिखेंगे कि इसका जो वैल्यू दिया हुआ है a, तो a का स्क्वायर कर देंगे और माइनस टू हमारा आंसर हो जाएगा। A का स्क्वायर माइनस टू हमारा आंसर हो जाएगा। जांच कर लेते हैं। अभी जस्ट अभी हम लोग एक क्वेश्चन बनाए कि x plus one by x is equal to five, then find the value of x square plus one by x square is equal to what. तो x plus one by x का वैल्यू फाइव था, तो जो वैल्यू है उसका स्क्वायर करके माइनस टू करना है, तो फाइव का स्क्वायर माइनस टू, तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा twenty five minus two, it means twenty three हमारा आंसर हो जाएगा। कोई एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। अगर क्वेश्चन दिया हुआ है if x plus one by x is equal to nine, then find the value of x square plus one by x square is equal to what. यदि x plus one by x का मान नौ है तो x square plus one by x square का मान क्या होगा? तो जब हमको दिया हुआ है x plus one by x का वैल्यू दिया हुआ है कुछ भी, और पूछा है x square plus one by x square का वैल्यू क्या होगा, तो उसका स्क्वायर करके जो वैल्यू दिया हुआ है उसका स्क्वायर करके माइनस टू कर देना है। तो वैल्यू नौ दिया हुआ है नाइन, तो नौ का स्क्वायर इक्यासी और इक्यासी माइनस दो यानी कि सेवेंटी नाइन, उनासी हमारा आंसर हो जाएगा। अरे बात समझ में? सेम इसी प्रकार से दूसरा फॉर्मूला जो हो गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर आधारित प्रश्न, उसको हम लोग लिखेंगे कि x minus one by x का वैल्यू यदि कुछ दिया हुआ है, x minus one by x is equal to कुछ दिया हुआ है, तो कुछ दिया हुआ है उसको हम मान लेते हैं a, x minus one by x is equal to a, then find the value of x square plus one by x square is equal to what. जब x minus one by x का वैल्यू ए यानी कि कुछ भी दिया हुआ है तो x square plus one by x square का वैल्यू क्या होगा? तो जो कुछ भी दिया हुआ है जिसको हमने ए माना है तो उसका हम लोग स्क्वायर करेंगे, ए का स्क्वायर प्लस टू, क्या कर देंगे, ए का स्क्वायर प्लस टू, क्योंकि पहला जो फॉर्मूला था x plus one by x is equal to a, तो इसमें हम लोग किए थे ए स्क्वायर माइनस टू, यानी कि प्लस वाला में हम लोग माइनस टू करेंगे और माइनस वाला में प्लस टू करेंगे। एक एग्जाम्पल के रूप में क्वेश्चन ले लेते हैं, x minus one by x is equal to three, then find the value of x square plus one by x square is equal to what. X minus one by x बराबर तीन दिया हुआ है, तो x square plus one by x square का मान क्या होगा। तो जो वैल्यू दिया हुआ है, और यह हमारा माइनस में क्वेश्चन है, x minus one by x is equal to three, तो माइनस वाला में हमको क्या करना है, उसका स्क्वायर करके प्लस टू करना है। तो तीन का स्क्वायर प्लस दो, तो तीन का स्क्वायर नौ और प्लस दो यानी कि ग्यारह हमारा आंसर हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? लेकिन अगर हमारा क्वेश्चन में चार गुना पावर पूछ दें, जैसे मैं एक एग्जांपल लेते हैं कि x plus one by x is equal to दिया हुआ है थ्री, और हमसे पूछ दे कि x का power four plus one by x का power four is equal to what. अभी हम लोग पावर दो निकालने के लिए सीखे, लेकिन यदि पावर चार दे दे या फिर जो भी पावर हो उसका चार गुना, तो हम लोग कैसे निकालेंगे। तो x plus one by x is equal to three, तो x का power four plus one by x का power four is equal to what. तो हम लोग जानते हैं कि x square plus one by x square निकालने का फॉर्मूला है कि जो भी वैल्यू दिया हुआ है उसका स्क्वायर करके माइनस टू कर देना है। तो तीन का स्क्वायर नौ और माइनस दो यानी कि सात, तो सात तो हमारा आंसर आ गया x square plus one by x square का। लेकिन हमको निकालना है कि x का पावर चार प्लस वन बाई एक्स का पावर चार, यानी कि यही फार्मूला फिर से एक बार लगा देंगे। जब हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ जो था वो था तीन, x plus one by x is equal to तीन, लेकिन जब हम लोग एक स्टेप आगे बढ़े x square plus one by x square is equal to, तो तीन का स्क्वायर नौ माइनस दो यानी कि सात। अब सात को हम लोग यह नंबर मान करके फिर से अब एक बार स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगाएंगे, यानी कि सात का स्क्वायर माइनस दो, तो सात का स्क्वायर उनचास हो गया, उनचास में से दो हम लोग माइनस करेंगे यानी कि सैंतालीस हमारा आंसर हो जाएगा। फिर से समझिए, हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, जब पावर चार वाला हो, जैसे मैं क्वेश्चन और ले लेते हैं, x plus one by x is equal to four, और हमसे पूछा है कि x का पावर चार प्लस वन बाई एक्स का पावर चार बराबर क्या होगा। तो जो गिवन में हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है x plus one by x is equal to चार, यानी x का पावर कुछ नहीं लिखा हुआ यानी कि वन होगा। और जो क्वेश्चन पूछा है उसमें x का पावर चार दिया हुआ है, यानी कि चार गुना पावर हो गया ना, चार गुना पावर का वैल्यू क्या होगा। तो सबसे पहले हम लोग इसको स्क्वायर करके माइनस दो करेंगे, फिर जो आएगा उसको फिर से एक बार स्क्वायर करके माइनस दो करेंगे, यानी कि दो बार हमको ये काम करना है, स्क्वायर माइनस दो दो बार करना है। तो चार हमारा में दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो चार का स्क्वायर सोलह माइनस दो, तो सोलह माइनस दो कितना हो जाएगा चौदह। और फिर चौदह का स्क्वायर माइनस दो करेंगे तो चौदह का स्क्वायर हो जाएगा एक सौ छियानवे माइनस दो, यानी कि एक सौ अंठानवे हमारा आंसर हो गया। आया बात समझ में? इसी प्रकार से हमारा एक अगला क्वेश्चन बनेगा, जरा सा ध्यान दीजिएगा कि x का पावर दस प्लस वन बाई एक्स का पावर दस इज इक्वल टू आठ। तो हमसे पूछा है कि x का पावर बीस प्लस वन बाई एक्स का पावर बीस बराबर क्या होगा, ठीक है ना। तो हम पहले देखेंगे कि x का पावर दस प्लस वन बाई एक्स का पावर दस इज इक्वल टू आठ। यह जो दिया हुआ है वैल्यू वो हमारा किसका दिया हुआ है, x का पावर दस वाला का दिया हुआ है। और हमसे पूछा है क्या, x का पावर बीस वाला का, यानी कि दुगना वाला का पूछा है। जब पावर दुगना वाला हो तो जो हमारा वैल्यू दिया हुआ है उसका स्क्वायर माइनस दो करते हैं, तो यानी कि आठ का स्क्वायर अट्ठे अट्ठे चौंसठ माइनस दो, यानी कि बासठ हमारा आंसर हो जाएगा। अगर हमसे क्वेश्चन पूछता है कि x का पावर दस प्लस वन बाई एक्स का पावर दस बराबर आठ, और हमसे पूछ देता कि x का पावर चालीस प्लस वन बाई एक्स का पावर चालीस बराबर क्या होगा, तो पावर दस वाला दिया हुआ है, पावर चालीस वाला पूछा है, यानी कि चार गुना वाला ना। तो जब चार गुना वाला पूछे तो दो बार स्क्वायर माइनस दो स्क्वायर माइनस दो करते हैं। तो एक बार जब आठ का स्क्वायर किए हैं माइनस दो, तो आठ का स्क्वायर चौंसठ माइनस दो यानी कि बासठ, और फिर एक बार करेंगे बासठ का स्क्वायर माइनस दो, और जो आएगा वो हमारा आंसर हो जाएगा।